ये सोचा है कि क्यों कुछ चीज़ें बहुत ज़्यादा पॉपुलर होती हैं, क्यों लोग कुछ प्रोडक्ट्स के बारे में ज़्यादा बातें करते हैं और क्यों कुछ कहानियाँ और अफवाहें बहुत वायरल होती हैं? स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से पीएचडी और viral marketing के एक्सपर्ट Jonah Berger ने अपनी book Contagious Why Things Catch On में छह प्रिंसिपल्स बताए हैं कि क्यों चीज़ें वायरल होती हैं। इन प्रिंसिपल्स को उन्होंने स्टेप्स का नाम दिया है। फर्स्ट प्रिंसिपल है सोशल करेंसी। लोग वो चीज़ें शेयर करते हैं जिनसे वो अच्छे दिखते हैं। एक कॉफ़ी शॉप है जहाँ पर एक कॉफ़ी अराउंड 400 की मिलती है। बिल्कुल वैसे ही कॉफ़ी एक दूसरी कॉफ़ी शॉप पर भी मिलती है ओनली फोर्टी रुपीज़ में। लेकिन जहाँ महंगी कॉफ़ी मिलती है वो शॉप ज़्यादा सक्सेसफुल है। ऐसा क्यों है? इसके कई फैक्टर्स हैं। उनमें से एक फैक्टर है सोशल करेंसी। सोशल करेंसी का आइडिया ये है कि लोग वो चीज़ें शेयर करते हैं जिससे वो अच्छे दिखते हैं। सो, ऐसी कोई चीज़ जिससे आप स्मार्ट, कूल और अमीर नज़र आते हो तो चांसेस ज़्यादा हैं कि आप उसके बारे में दूसरों को बताओगे। अगर आप उस सस्ती कॉफ़ी शॉप में जाते हो और एक फोर्टी रुपीज़ की कॉफ़ी लेते हो तो शायद ये ऐसी चीज़ नहीं है कि आप सबको बताओ। बट इमेजिन आप उस महंगी कॉफ़ी शॉप में जाते हो और एक फोर हंड्रेड की कॉफ़ी लेते हो तो ये कुछ ऐसा है जिसके बारे में शायद आप अपने सारे फ्रेंड्स को बताओगे। और अगर आप उन लोगों में से हो जो कोई भी अच्छी चीज़ फेसबुक और इंस्टाग्राम पर पोस्ट किए बिना एंजॉय नहीं कर पाते तो शायद आप उस कॉफ़ी की फ़ोटो भी शेयर करोगे, ये बताने के लिए कि आप कितने कूल हो और बहुत एक्सपेंसिव चीज़ें खाते पीते हो। सो फर्स्ट प्रिंसिपल है सोशल करेंसी, और आइडिया यह है कि अगर आपका आइडिया या प्रोडक्ट शेयर करने से लोग अच्छा फील करते हैं तो वो ज़रूर शेयर करेंगे। सेकेंड प्रिंसिपल है ट्रिगर। लोग आपके प्रोडक्ट को किस तरह याद रखते हैं। रिसेंटली इंडिया में कैडबरी ने उनकी चॉकलेट डेयरी मिल्क का एक कमर्शियल लॉन्च किया था। अगर आपको याद हो वो डायलॉग, Kuch meetha ho jaye, इसका मकसद ये था कि जब जब लोगों का मीठा खाने का दिल हो तो उनके दिमाग में डेयरी मिल्क आए। सो यहाँ मीठा वर्ड एक बहुत अच्छा ट्रिगर था। आप में से कितने लोगों ने लाइन सुनी है, Pappu pass ho gaya? क्या आपको पता है ये लाइन कहाँ से आई? अराउंड दस साल पहले Cadbury dairy milk ने एक कमर्शियल लॉन्च किया था, शायद आपने देखा भी हो। उसमें अमिताभ बच्चन Pappu pass ho gaya गाते हुए नजर आते हैं। इस कैंपेन में पप्पू नाम एक बहुत अच्छा ट्रिगर था। लोग जब पप्पू नाम सुनते तो उनके दिमाग में Pappu pass ho gaya गाना गाते हुए अमिताभ बच्चन आ जाते। इससे डेयरी मिल्क याद आ जाती। झंडू बाम के साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ था। मुन्नी बदनाम हुई सॉन्ग रिलीज होने के बाद झंडू बाम की सेल्स बढ़ गई थी। 2007 में अमेरिका में KitKat की सेल्स हर साल गिर रही थी और उन्हें चाहिए था एक इफेक्टिव मार्केटिंग कैंपेन। कंपनी के मार्केटर्स ने KitKat को लोगों की एक बहुत ही कॉमन आदत से जोड़ दिया और वो आदत थी कॉफ़ी पीने की आदत। सो KitKat के सारे कमर्शियल्स में कॉफ़ी भी दिखाई जाती। तो जब भी लोग कॉफ़ी पीने के बारे में सोचते उसके साथ ऑटोमेटिकली KitKat का थॉट भी दिमाग में आता। तो जिस KitKat की सेल्स हर महीने पाँच परसेंट गिर रही थी, इस कैंपेन के बाद उनकी सेल्स थर्टी थ्री परसेंट उठ गई। सो सेकंड प्रिंसिपल है ट्रिगर। लोगों को आपका प्रोडक्ट या आइडिया बार बार याद दिलाने के लिए आपको एक स्ट्रॉन्ग ट्रिगर चाहिए। थर्ड प्रिंसिपल है इमोशन। लोग जब स्ट्रॉन्ग इमोशन फील करते हैं तो वो शेयर करना चाहते हैं।
टीवी शो बिग बॉस का एग्जाम्पल लेते हैं। अगर आप बिग बॉस नहीं देखते और अगर आपको कोई ऐसा मिल जाए जो देखता है, तब आपको सुनने को मिलती होंगी बिग बॉस की घर की स्टोरीज, बिग बॉस में ये हो रहा है, वो हो रहा है। और इसी फैक्टर पर सारा मीडिया भी डिपेंड करता है। मीडिया जितना हमें गुस्सा दिलाता है या टेंशन देता है या हमें अच्छे दिन आने के सपने दिखाता है, हम उसे शेयर करते हैं। सो थर्ड प्रिंसिपल है इमोशन। लोग जब स्ट्रॉन्ग इमोशन फील करते हैं तो वो शेयर करते हैं। फोर्थ प्रिंसिपल है पब्लिक, और आइडिया ये है कि हमारे आसपास के लोग जो भी कर रहे हैं हम उससे इन्फ्लुएंस होकर ही डिसीजंस लेते हैं। पड़ोसी के पास कौन सी टीवी है, किसने घर में एसी लगवाया है, कॉलोनी में किसने न्यू कार ली है, ये सब चीज़ें हमारे डिसीजंस को इफेक्ट करती हैं। कार बाइंग बिहेवियर पर एक रिसर्च भी हुई थी। इसमें पता चला कि एक आदमी कार लेगा या नहीं लेगा इस बात पर डिपेंड करता है कि उसके आसपास के लोग और रिश्तेदार कार ले रहे हैं या नहीं। अगर वो लोग न्यू कार ले रहे हैं तो ज़्यादा चांसेस हैं कि वो आदमी भी न्यू कार लेगा। सो, जब लोग दूसरों के पास कोई अच्छी चीज़ देखते हैं तो वो भी वो चीज़ लेना चाहते हैं। ये प्रिंसिपल एप्पल कंपनी ने किस तरह अप्लाई किया, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। पहले एप्पल के लैपटॉप्स पर एप्पल का लोगो उल्टा हुआ करता था। ऐसा यूज़र की कन्वीनियंस के लिए रखा गया था। जब लैपटॉप बंद रहता तो यूज़र को वो लोगो सीधा दिखता था और जब लैपटॉप ओपन रहता तो वो लोगो उल्टा दिखता था। एप्पल के फाउंडर स्टीव जॉब्स ब्रांडिंग पर बहुत बिलीव करते थे। सो जब उनका इस पर ध्यान गया तो उन्होंने अपनी टीम से पूछा, दोनों में से क्या इंपॉर्टेंट है? जब लैपटॉप बंद हो तो कंज्यूमर को लोगो सीधा दिखना चाहिए या जब लैपटॉप यूज़ में हो तो सारी दुनिया को लोगो सीधा दिखना चाहिए। अब जब आप एप्पल के लैपटॉप देखो तो आप देख सकते हो कि जॉब्स ने वो लोगो सीधा कर दिया है। रीज़न, जॉब्स ने यह रियलाइज़ किया कि लोग जब दूसरों को कुछ करते हुए देखते हैं तो वो भी वही करना चाहते हैं। एंड अगेन यहाँ पर बात है देखने की, अगर लोग देखेंगे नहीं तो वो कॉपी भी नहीं करेंगे। सो फोर्थ प्रिंसिपल है पब्लिक, और आइडिया ये है कि क्या लोग देख सकते हैं कि दूसरे लोग हमारा प्रोडक्ट किस तरह यूज़ कर रहे हैं। फिफ्थ प्रिंसिपल है प्रैक्टिकल वैल्यू। अगर आप किसी को कुछ ऐसा दे सको जो उनके लिए बहुत हेल्पफुल हो तो वो शेयर करना चाहेंगे उनकी जान पहचान के लोगों से। इसका फ्रेश एग्जाम्पल है रिलायंस जियो। जियो ने यूजर्स को प्रैक्टिकल वैल्यू दी, like free SIM, unlimited internet and calls. And social media पर जियो के बारे में लोगों ने कितनी बात की शायद ये बताने की ज़रूरत नहीं है। जियो जस्ट एक एग्जाम्पल है। प्रैक्टिकल वैल्यू कुछ भी हो सकती है, लाइक ह्यूमर एंड नॉलेज। आप किसी को हंसा सको तो भी लोग शेयर करेंगे। आप लोगों को किसी भी फॉर्म में अच्छी इन्फॉर्मेशन देते हो तो भी लोग शेयर करेंगे। सो फिफ्थ प्रिंसिपल है प्रैक्टिकल वैल्यू। एंड आइडिया ये है कि आपकी किसी भी चीज़ से अगर लोगों की लाइफ बेटर बनती है तो वह शेयर करके उनके फ्रेंड्स और फैमिली की भी हेल्प करेंगे। सिक्स्थ एंड लास्ट प्रिंसिपल है स्टोरी, और आइडिया ये है कि क्या आपका प्रोडक्ट या आइडिया किसी स्टोरी का पार्ट बन सकता है।
शायद आपने होंडा एकॉर्ड का दो मिनट का सिंगल शॉट वीडियो देखा हो, जिसमें कार के पार्ट्स को बहुत अच्छी तरह से जमाया जाता है, जो एक दूसरे से टकराते हुए एक डोमिनोज इफेक्ट क्रिएट करते हैं। ये वीडियो कभी टेलीविजन पर नहीं आया, बट इंटरनेट पर बहुत VIRAL हुआ था। सो, उस परफेक्टली इंजीनियर्ड वीडियो का इंटीग्रल पार्ट थी वो कार, होंडा एकॉर्ड। कोई भी उस वीडियो के बारे में बिना कार का नाम लिए नहीं बता सकता। इसके अलावा ब्लेंडटेक नाम की एक ब्लेंडर मैन्युफैक्चरर कंपनी ने विल इट ब्लेंड नाम की एक वीडियो सीरीज शुरू की है। इस सीरीज के एक वीडियो में उन्होंने आईफोन को उनके ब्लेंडर में ब्लेंड करके पाउडर बनाते हुए दिखाया है। सो, अगर कोई इस वीडियो के बारे में बात करता है तो वो इससे ब्लेंडर हटाकर बात नहीं कर सकता। So sixth and last principle है स्टोरी। क्या आपका प्रोडक्ट या आइडिया किसी स्टोरी का पार्ट बन सकता है? सो, ये थे वो सिक्स प्रिंसिपल्स जो किसी भी कंटेंट के VIRAL होने के पीछे होते हैं। एक बार क्विकली इन पर नजर डाल लेते हैं। नंबर वन, सोशल करेंसी। आपका आइडिया या प्रोडक्ट शेयर करने से लोगों ने अच्छा फील करना चाहिए। नंबर टू, ट्रिगर। प्रोडक्ट को बार बार याद दिलाने के लिए स्ट्रॉन्ग ट्रिगर चाहिए। नंबर थ्री, इमोशंस। अगर लोग स्ट्रॉन्ग इमोशंस फील करेंगे तो वो शेयर करेंगे। नंबर फोर, पब्लिक। प्रोडक्ट इस तरह डिजाइन होना चाहिए कि जब कोई वो यूज करे तो आसपास के लोग भी उसका ब्रांड देख सकें। नंबर फाइव, प्रैक्टिकल वैल्यू। आपके प्रोडक्ट या आइडिया से लोगों की लाइफ बदलनी चाहिए। नंबर सिक्स, स्टोरी। आपका प्रोडक्ट एक अच्छी स्टोरी का पार्ट होना चाहिए। आपके कंटेंट को VIRAL या प्रोडक्ट को पॉपुलर बनाने के लिए आप भी फॉलो करके देखिए ये सिक्स स्टेप्स। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिए और अगर आपको लगता है कि इस वीडियो में मैंने आपको अच्छी इन्फॉर्मेशन दी है तो इसे शेयर भी करिए आपके फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करिए, जिससे आपको आगे भी मेरी वीडियोस मिलती रहेंगी। सो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।